Raj Kundra के पॉर्न रैकेट की news nation पर Sherlyn Chopra ने बड़ा खुलासा किया है कि 2018 से कुंद्रा पॉर्न फिल्मों के काम धंधे में थे। कुंद्रा ने पॉर्न के धंधे से 100 करोड़ से ज्यादा कमाए हैं। शर्लिन हॉट वीडियो के बहाने मॉडल से Nude Scene करवाते थे, ये भी आरोप लगा रही हैं। सच्चाई सामने आने पर अदालत में घसीटने की धमकी दी जाती थी। कुंद्रा ने धमकाने के लिए घर पर लोग भी भेजे थे। शर्लिन ये तमाम आरोप लगा रही हैं। हमारे संवाददाता विकास श्रीवास्तव से शर्लिन ने एक्सक्लूसिव बातचीत की, तो क्या कुछ आरोप लगाए हैं, क्या कुछ अपनी आप बीती सुनाई है, जरा सुनिए आप भी।
पोर्नोग्राफी मामले में Raj Kundra के खिलाफ रोजाना नए खुलासे हो रहे हैं। रोजाना कोई नई पीड़ित मॉडल सामने आती है और अपनी आप बीती सुनाती है। इस कड़ी में अब नाम जुड़ गया है मॉडल Sherlyn Chopra का, जिन्होंने मुंबई क्राइम ब्रांच के प्रॉपर्टी सेल में अपना बयान भी दर्ज करवाया। शर्लिन फिलहाल इस समय हमारे साथ हैं। शर्लिन, आपने क्या बयान दर्ज कराया, इस पर मैं बाद में आऊँगा। सबसे पहले मैं आपसे ये समझना चाहता हूँ कि आपको कब ऐसा लगा कि Raj Kundra ने आपको भी छला है? आपको चीज़ें कुछ और बताई गई, आपसे करवाया कुछ और गया और कुल मिलाकर ये ठगी हुई आपके साथ।
सबसे पहले आपको नमस्कार विकास जी और आपके सभी दर्शकों को। आ, कल मैं जब प्रॉपर्टी सेल गई थी वहाँ पर जांच अधिकारियों ने सबसे पहले मुझसे ये पूछा कि आपका Raj Kundra से सबसे पहले मिलना कब हुआ, आमना सामना कब हुआ, बातचीत कब हुई सबसे पहले। मैंने कहा कि 22 मार्च 2019 के दिन मेरी मुलाकात हुई थी Raj Kundra से JW Marriott पर, और तब हम मिले थे एक बिजनेस प्रपोजल की चर्चा करने के लिए। उन्होंने चाहा कि मैं उनकी कंपनी आर्म्स प्राइम के साथ जुड़कर उनके वीडियोस में फ़ीचर करूं, एक्टिंग करूं, और उन वीडियोस को वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर मोनेटाइज करना चाह रहे थे। और इस सिलसिले में उनकी कंपनी ने एक एग्रीमेंट बनाया मेरे लिए, और उस एग्रीमेंट को मैंने साइन किया था 26 मार्च 2019 के दिन।
ये किस किस्म का कंटेंट था, कैसे वीडियो आपसे बनवाए जा रहे थे?
शुरुआत में ग्लैमर वीडियोस बनते थे और धीरे-धीरे ग्लैमर से थोड़ा और ग्लैमर और hot, semi nude, semi nude से धीरे-धीरे न्यूड वीडियोस बनते गए। और हम जब जब शूटिंग के दौरान पूछते थे कि ये किस मार्केट के लिए है, हमसे कहा जाता था कि ये यूरोपियन मार्केट के लिए है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। और हमको प्रोत्साहन मिलता था पूरी टीम से कि यस आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, और अच्छे से करो और अच्छे से दिखाओ। एंड uh, कई बार uh, Raj Kundra ने मुझको ये बताया कि uh, मेरे वीडियोस और फ़ोटोज़ को देखकर uh, शिल्पा ने मुझको शाबाशी दी। और जब uh, इस तरह का कॉम्प्लीमेंट आपको सुनने को मिलता है तो बड़ा अच्छा लगता है ये जानकर कि हमारे जो सीनियर्स हैं वो हमारी प्रशंसा कर रहे हैं, हमें शाबाशी दे रहे हैं। तो कभी ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं।
आपको कब एहसास हुआ कि सेंसेशनल मतलब सेंशुअस वीडियो बनाते बनाते वो जो थिन लाइन है पॉर्न और सेंशुअस वीडियोस की, वो क्रॉस हो गई, आपको ऐसा कब महसूस हुआ और उसके बाद आपने क्या किया, कन्फ्रंट किया Raj Kundra को?
आ, मुझे याद है अक्टूबर 2019 में मेरी उनसे बहस हुई थी व्हाट्सएप पर। मैंने उनसे कहा था कि मुझे कुछ वीडियोस अच्छे नहीं लगे, ऑब्जेक्शनेबल लगे। तो उन्होंने कहा अच्छा तो अब क्या करना है? मैंने कहा कि एक काम करते हैं, ये जो आपने ऐप बनाया मेरे नाम से, the Sherlyn Chopra app, उस ऐप को अब हम टर्मिनेट करते हैं, डिलीट करते हैं, और जो कुछ कंटेंट है उस पर उसको भी हम डिलीट करते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि ये ऐप हमारा है और हम ये तय करेंगे कि इसका क्या क्या करना है, डिलीट करना है, इसको परमानेंटली डीएक्टिवेट करना है या जो कुछ भी करना है वो हम तय करेंगे, आप नहीं। मैंने कहा कि चलो ऐप आपका है, लेकिन ऐप पर जो कंटेंट है, जो वीडियोस हैं, उनमें तो मैं हूँ ना, तो मेरा भी आ, हक बनता है कि मैं फ़ैसला लूँ कि इसको जारी रखना है या बंद करना है।
मतलब कुल मिलाकर ये हुआ कि आपको बोला कुछ और गया था, आपसे वीडियो कुछ और शूट करवा लिए गए, वो उन्होंने ऐप पर अपलोड किए और बाद में आपने उस पर ऐतराज़ जताया।
जी, और जब ऐतराज़ जताया तब उन्होंने कहा कि आप एक काम करो, आप कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाओ अगर आपको ऐतराज़ है हमारे ऐप पर या हमारे कंटेंट पर।
आपको
मैंने कहा कि देखो आप ऐसे क्यों बात कर रहे हैं मुझसे, आप क्यों बोल रहे हैं कि जाओ कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाओ? आप और मैं, हमने एक एग्रीमेंट साइन की है और आज अगर मुझे आपसे शिकायत है तो आप सुन क्यों नहीं रहे हैं मेरी बात? तो नहीं नहीं, आ, ये समय नहीं है इस तरह की बातें करने की। एंड उसके बाद मैंने कहा कि आपको ये सब इतना ही अच्छा लगता है तो आप शिल्पा जी से क्यों नहीं करवाते ऐसे वीडियोस? उनके पास भी तो हॉट बॉडी है, उनके पास भी तो आ, सुंदरता है, you know, एक ग्रेसफुल फिगर है।
इस पर क्या जवाब था उनका?
तो उन्होंने कहा shut up, don't cross the line of decency. मैंने कहा कि मैंने कहाँ क्रॉस किया, मैं तो आपको एक सलाह दे रही हूँ। जैसे हमारे पास खूबसूरत जिस्म है, वैसे आपकी बीवी के पास भी खूबसूरत जिस्म है, तो उनसे आप ऐसे वीडियोस क्यों नहीं करवाते?
इस सिलसिले में कभी शिल्पा जी से बात हुई आपकी? उनसे उनको कन्फ्रंट किया आपने कि उनके पति इस किस्म से कर रहे हैं आपके साथ?
शुरुआत में Raj Kundra ने कई बार ये कहा कि शिल्पा मेरे वीडियोस और फ़ोटोज़ को देखकर मुझको बहुत पसंद करने लगी हैं, शाबाशी देने लगी हैं और ये सुनकर मैं बहुत गर्व महसूस करती थी क्योंकि वो हमारी सीनियर हैं, तो जब सीनियर शाबाशी देते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। एंड uh, कभी ऐसे you know आमने सामने मिलकर उनसे बात नहीं हुई, सिर्फ फ़ोन पर बात हुई।
खैर, ये पोर्नोग्राफी मामला तो अभी इस साल फरवरी में आया है। आपका ये दावा है कि Raj Kundra के खिलाफ शिकायत करने वाली आप पहली मॉडल हैं जिनके साथ ये ठगी हुई थी, आपने साइबर सेल में शिकायत भी कराई थी।
महाराष्ट्र साइबर सेल में मार्च 2021 में सबसे पहले मैंने जाकर बयान दिया, आर्म्स प्राइम के बारे में जानकारी दी, Raj Kundra की अन्य कंपनियों के बारे में मैंने जानकारी दी। और आप देख सकते हैं मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मैंने जुलाई थर्ड या सेकेंड जुलाई के दिन, सेकेंड या थर्ड जुलाई 2021 के दिन एक ट्वीट अपलोड किया था जिसमें मैंने ये लिखा कि एक कंटेंट क्रिएटर के तौर पर मैं जेएल स्ट्रीम के साथ अब जुड़ रही हूँ।
जेएल स्ट्रीम किसकी है?
जेएल स्ट्रीम Raj Kundra की है। तो ये सब होने के बाद Raj Kundra 2021 अप्रैल के महीने में मेरे घर पर आए और उन्होंने कहा कि जेएल स्ट्रीम एक नया प्लेटफॉर्म है जिसके साथ शिल्पा और शमिता दोनों जुड़े हैं और इस पर सिर्फ अच्छे वीडियोस दिखाए जाएंगे।
अच्छे से उनका क्या मतलब था?
वही मैंने पूछा कि क्यों द Sherlyn Chopra ऐप पर क्या हमने अच्छे वीडियोस नहीं दिखाए? तो उनका ये कहना था कि नहीं नहीं, इस पर आप fitness videos, cooking videos, fun videos, light hearted videos, इस तरह के वीडियोस शोकेस कर सकते हैं और शिल्पा और शमिता जुड़े हैं तो जाहिर सी बात है कि इस पर हम you know bold videos नहीं दिखाएंगे। I said ठीक है, अगर ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है जैसे कि आप कह रहे हैं, नो प्रॉब्लम, मैं तैयार हूँ जुड़ने के लिए। और 29 जून 2021 के दिन मैंने तीन वीडियोस जेएल स्ट्रीम के लिए शूट किए थे उनकी टीम के साथ और अभी तक मुझे पेमेंट मिली नहीं उन तीन वीडियोस के लिए।
कितनी पेमेंट बकाया आपकी,
आ,
अगर मैं पूछ सकूं तो?
मुझको कहा गया था कि जैसे पहले पेमेंट करते थे बिल्कुल वैसे ही पेमेंट करेंगे, लेकिन अभी तक पेमेंट नहीं मिली उन तीन वीडियोस के लिए। तो मैं इंतज़ार कर रही हूँ कि जब कभी Raj Kundra बाहर आएँ उनसे मैं इस बारे में बात करूँ, या अगर शिल्पा शेट्टी मुझसे बात करने को तैयार हैं तो मैं उनसे जानना चाहूँगी कि उन तीन वीडियोस की पेमेंट मुझे कब मिलेगी।